नमस्कार दोस्तो युजवेंद्र चहल के बाद ये भारतिय क्रिकेटर्स भी कर सकते हैं शादी दोस्तो उसके बारे में मैं आपको पुरी जानकारी बताऊंगा के कौन से खिलाडी है लेकिन आप इंडियन क्रिकेटर्स को पसंद करते हो तो इस वीडियो का लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना अब दोस्तो बात करते हैं कि टीम इंडिया के लेक स्पीनर युजवेंद्र चहल अपनी शादी की खबर से फैंस को सर्प्राइस किया था चहल ने 22 दिसंबर को अपनी मंगेतर धन्सरी वर्मा के साथ शादी कर ली थी उनके अलावा कई अ चैनल राहूल पिछले कुछ समय शे शानदा प्रदर्शन कर रहे है राहूल वंडे और टी-ट्वेंटी क्रिकेट में बारत के लिए मैच वीनिंग प्रदर्शन कर रहे है केल राहूल की लव लाइट की बात करrise करहते हैं तो वह बॉलिवूड के दिगज एक्टर सुनिल शेट्टी की बेटी आतिया शेट्टी को डेट कर रहे हैं राहुल सोशल मीडिया पर कई बार आतिया शेट्टी के साथ फोटो शेयर करते हैं हाला कि अब तक दोनों ने इस बाद को स्विकर नहीं किया है कि वह रिलेशन्शिप में हैं लेकिन दोनों की सोशल मीडिया में तस इशा नेगी के साथ रिलेशन्शिप को लेकर चर्चा में रहते हैं इशा देहरादुन की रहने वाली है और वह एक इंटीरियर डिजाइनर है पंत से रिलेशन्शिप का खुलासा होने के बाद से ही शोशल मीडिया पर इशा के फॉलोवर्स बढ़ गए है इशा नेगी इंस जस्परित बुमराह टीम इंडिया के स्टार तेज गैन बाद जस्परित बुमराह साउथ की एक एक एक्टरस को डेट कर रहे है मिडिया रिपोर्ट के माने तो तेलुगू अभिनेतरी अनुपा परमेश्वरन और बुमराह रिलेशन्शिप में है इन दोनों ने अभी तक अपने रिष्टे की बात को स्विकार नहीं किया है फिर इस बात को नजर अंदाज करना मुश्किल है चोथे की लाड़ी है इशान किशन मुंबई इंडियास के बल्लेबाज और भारतीय क्रिकेटर इशान किशन गल्फरेंड अदिती हुंडिया के साथ रिलेशन्शिप मे है अदिती पेशे से एक मॉडल है और मिस इंडिया 2017 में हिस्सा ले चुकी है वह मिस इंडिया राजस्थान का ताज भी पहन चुकी है अदिती ने कई बार सोशल मीडिया पर इशान किशन के साथ फोटो शेर की है इशान किशन की गल्फरेंड विराट कोहली और MS दौनी की भी बहुत बड़ी फैन है वह क्रिकेट को काफी पसंद करती है और ऐसी खबरे है कि इशान किशन जल्द अदिती के साथ शादी कर सकते है तो दोस्तो इस उड़े के बारे में आपकी क्यार आई है वह हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताए और वीडियो पसंद आया हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आईकॉन को भी प्रेस कर देना है क्योंकि मैं ऐसी क्रिकेट जगत की खबरे लेकर आता रहता हूं